हेलो गाइस, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. चैनल के स्वागत है। Welcome back to the channel. Bollywood Bollywood में हर साल हजारों फिल्में बनती हैं, लेकिन उनमें से ऐसी कुछ ही फिल्में होती हैं जो कि ऑडियंस पे इम्पैक्ट छोड़ पाती हैं। इसी लिस्ट में एक फिल्म है सलमान भाई और Sajid Nadiadwala की डायरेक्शन में बनी फिल्म किक। किक जब रिलीज हुई थी तो उस साल की सबसे हिट फिल्म रही थी ये, और इन दोनों की जोड़ी को खूब पसंद किया गया था। और एक बार फिर से ये खबर आ रही है कि इन दोनों की जोड़ी जो है एक बार फिर से वापस आने वाली है, लेकिन इस बार ये सिर्फ अकेले नहीं है बल्कि इनको ज्वाइन कर रहे हैं एक ऐसे एक्टर जिनको कि किसी भी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ रैम्बो, रॉकी, द इनक्रेडिबल्स फिल्मों में काम कर चुके हॉलीवुड के दिग्गज एक्टर Sylvester Stallone सर के बारे में। तो उससे पहले भी सिल्वेस्टर सर जो हैं वो कमबख्त इश्क में काम कर चुके हैं एज अ कैमियो, एक छोटा सा रोल था उनका अक्षय कुमार की फिल्म, तो उसमें वो काम कर चुके हैं। और अब खबर ये आ रही है कि वो Sajid Nadiadwala और SalmanKhan के साथ एक फिल्म करने जा रहे हैं। अभी तक इसका कोई भी ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आया है, ये अभी तक सिर्फ एक न्यूज़ निकल कर आई है। तो जब तक इसका फाइनल अनाउंसमेंट नहीं हो जाता है तब तक इसको फाइनल मान के नहीं चल सकते। लेकिन आप ज़रा सोचो कि सिल्वेस्टर सर का फ़ैन फॉलोइंग कितना है। हॉलीवुड में तो बोलने की बात ही नहीं है, इंडिया में भी बहुत ही तगड़ा फ़ैन बेस है उनका, और साथ में सलमान भाई, तो उनके भी बोलने की ज़रूरत नहीं है, उनका भी फ़ैन बेस जो है इंडिया में वो धांसू है, धमाकेदार है। दोनों एक्शन के लिए जाने जाते हैं, और जब दो एक्शन हीरो एक साथ आते हैं तो क्या होता है पर्दे पे, स्क्रीन पे, ये तो आपको पता ही होगा। और जब सामने SylvesterStallone हो, SalmanKhan हो और Sajid Nadiadwala जैसे डायरेक्टर हो, तो फिल्म किस तरीके की होगी वो बोलने की ज़रूरत नहीं है, एक एक्शन फिल्म ही होगी वो। तो वेट करते हैं इसके ऑफिशियल कंफर्मेशन का, कब तक ये न्यूज़ जो है वो फाइनल रूप में बदलता है और हमें फाइनल इसका रिज़ल्ट पता चलेगा, कब फिल्म आएगी नहीं आएगी। इसके बारे में अगर आपको कुछ और भी अपडेट चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर कर दें इस वीडियो को। Thank you so much for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।